नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर। वाड़ी उत्तर भारतीय सभा वाड़ी शाखा की ओर से दीपावली पर्व पर क्षेत्र की गरीब महिलाओं को मिठाइयां व साड़ियों के वितरण का सामाजिक स्तुत्य उपक्रम का आयोजन किया गया था। दत्तावाड़ी स्थित शाहू लेआउट बांके बिहारी मंदिर में आयोजित इस कार्यक्रम का प्रारंभ वाड़ी पुलिस निरीक्षक ललिता तोड़ा से उत्तर भारतीय सभा के विदर्भ प्रांत अध्यक्ष डीबी सिंह, Nagpur जिला अध्यक्ष राम प्रताप शुक्ला आदि के हाथों मंदिर में पूजा अर्चना की गई। पश्चात उत्तर भारतीय सभा वाड़ी शाखा द्वारा मंच पर विराजमान पुलिस निरीक्षक ललिता तोड़ासे को उत्तर भारतीय सभा के विदर्भ अध्यक्ष डीबी सिंह, जिलाध्यक्ष राम प्रताप शुक्ला ने शॉल, मिठाई, पौधा देकर सम्मानित किया। डीबी सिंह, राम प्रताप शुक्ला वाड़ी के सामाजिक कार्यकर्ता प्रोफेसर सुभाष खाक से Nagpur शहर पदाधिकारी एम एम शर्मा, पीपी तिवारी, विवेक पांडे का भी उत्तर भारतीय सभा के वाड़ी शहर अध्यक्ष प्रवीण सिंह, सुष्मिता सिंह राजपूत, तारा मिश्रा ने पौधा व मिठाई देकर स्वागत व सम्मान किया। प्रस्तावना में Nagpur जिला अध्यक्ष राम प्रताप शुक्ला ने उत्तर भारतीय सभा वाड़ी शाखा द्वारा ये सामाजिक उपक्रम प्रतिवर्ष संपन्न किया जाता है। दिवाली में भी जरूरतमंद को भी खुशी प्राप्त हो, ये इस आयोजन का उद्देश्य कथन किया। Chamber of association of Maharashtra industries and trade committee ने समाज के लिए उत्कृष्ट सेवाएं देने वाली हस्तियों को सम्मानित करने के उद्देश्य से शिखर सेवा सम्मान का गठन किया है। ये सम्मान सेवाभावी सज्जनों के अद्वितीय योगदान को सम्मानित करने के साथ ही नागरिकों को आपातकाल और सामाजिक संकट की स्थितियों में अपनी सेवाएं देने के लिए प्रेरित करेगा। इस वर्ष ये पहला सम्मान सर्वश्री रमेश जायसवाल, निको ग्रुप, गोपाल अग्रवाल संदेश समूह एवं प्यारे खान आसमी ग्रुप को शनिवार दोपहर साढ़े ग्यारह बजे एक कार्यक्रम में दिया जा रहा है। तदर्थ एक सादा समारोह सिविल लाइन स्थित चिटनवीस सेंटर के हॉल में रखा गया है। पंजाब के राज्यपाल महामहिम बनवारी लाल पुरोहित कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि रहेंगे। रमेश जायसवाल लगभग चार दशकों के व्यापार के साथ एक प्रवर्तक और उद्यमी हैं। वह व्यापार संगठन, संचालन, वित्त और प्रबंधन के सभी पहलुओं में अनुभवी है। वह अथक आशावादी है जो मानते हैं कि सब कुछ संभव है। इन्होंने कोरोना की दूसरी लहर के प्रकोप के दरमियान अपने रायपुर स्थित स्टील प्लांट से लिक्विड ऑक्सीजन कोरोना मरीजों के उपचार हेतु निःशुल्क उपलब्ध कराई। प्यारे खान ने बहुत ही कम उम्र में अपनी उद्यमशीलता यात्रा शुरू की और आज अरबों रुपए के एम्पायर पर अपना वर्चस्व स्थापित कर चुके हैं। दयानंद आर्य कन्या कॉलेज में राष्ट्रीय महिला आयोग एनसीडब्ल्यू के सहयोग से एनआरआई विवाह मुद्दे और चिंता पर एक दिवसीय राष्ट्रीय वेबिनार का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज Nagpur विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर संजय दुधे, आर्य विद्या सभा के अध्यक्ष अशोक कृपलानी, आर्य विद्या सभा के उपाध्यक्ष घनश्यामदास कुकरेजा, दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय के प्राचार्य doctor Shraddha Anil Kumar, KPB Hinduja college of commerce Mumbai की प्राचार्य डॉक्टर मीनू बदलानी, मुख्य अतिथि स्पीकर डॉक्टर विभूति पटेल, विषय विशेषज्ञ doctor Yogita Mandole, doctor Jitendra Ahirkar, professor Amar आदि उपस्थित थे।
प्रिंसिपल मैडम ने इस राष्ट्रीय महिला आयोग के विजन और मिशन को सबके सामने रखा। डॉक्टर संजय दुधे ने कहा कि हम भौतिकवाद की ओर बढ़ रहे हैं, जहां पूरी दुनिया भारत को फॉलो कर रही है, वहीं हम पाश्चात्य संस्कृति का अंधानुकरण कर रहे हैं। हमें जागरूक होना चाहिए, अपनी संस्कृति और अपने बच्चों को सुरक्षा कवच प्रदान करना चाहिए। मुख्य अतिथि वक्ता विभूति पटेल ने एनआरआई विवाह के सभी पहलुओं पर प्रकाश डाला। साल्वे सर ने उन लोगों के कानूनी प्रावधानों पर प्रकाश डाला। समर्पण सेवा समिति द्वारा टाटा मैजिक एम्बुलेंस संस्था द्वारा जनसेवा हेतु ली गई, जिसका पूजन बीएपीएस स्वामीनारायण संस्था के प्रमुख गुरु हरि महंत स्वामी महाराज के आशीर्वाद से संस्था वरिष्ठ व विद्वान संत परम पूज्य साधु प्रेम प्रकाश दास पीपी स्वामी एवं परम पूज्य मुनि दर्शन स्वामी के हाथों किया गया। स्वामी जी ने पूजन कर आशीर्वाद दिया एवं सभी पेशेंट जल्द स्वस्थ होने की मंगल कामना की। स्वामी जी ने एम्बुलेंस में भगवान स्वामीनारायण एवं गुरु हरि परम पूज्य महंत स्वामी महाराज की फोटो स्थापित की। इस अवसर पर असिस्टेंट डायरेक्टर आयुष मंत्रालय, भारत सरकार डॉक्टर आर गोविंद रेड्डी व संस्था के अध्यक्ष विधायक गिरीश व्यास विशेष रूप से उपस्थित थे। मंदिर के प्रकाश भाई कोठारी, महेश भाई गांधी, नवीन भाई ठक्कर, संस्था के सचिव नरेश जुम्मानी, मनोज अग्रवाल, किशोर जी, डॉक्टर महेश तिवारी, महेश ग्वालानी, अशोक हाडा, डॉक्टर सुनीता मिगलानी, प्रवीण जुम्मानी, महेंद्र गुप्ता, रविकांत तिवारी, लक्ष्मण राम रखियानी आदि सदस्य उपस्थित थे। उज्ज्वल गौरक्षण ट्रस्ट बहादुरा ग्राम उमरेड रोड Nagpur मव बसुबारस धनतेरस एवं महादीपोत्सव पूजन गौमाता को दीप प्रज्वलित कर प्रमुख अतिथि टेकचंद जी सावरकर, उपमहापौर मनीषा धावड़े, महेंद्र एम कटारिया, अध्यक्ष उज्ज्वल गौरक्षण ट्रस्ट जयप्रकाश गुप्ता, सभापति खादी ग्रामोद्योग श्रीमती निशा सावरकर, पूर्व अध्यक्ष जिला पंचायत Nagpur, बहादुरा पंचायत समिति सरपंच पुष्पा गायधने, जेपी शर्मा, पूर्व अध्यक्ष उज्ज्वल गौरक्षण उपसरपंच एजाज भाई, नरेंद्र नांदुरकर, पूर्व सरपंच भारत भूषण मदान की उपस्थिति में मनाया गया। गौ माता व बछड़े का पूजन चंदन तिलक कुमकुम फूलों की माला पहनाकर किया गया। गौ माता की आरती का गायन किया गया। संपूर्ण परिसर को दीपों से जगमगाया गया। अध्यक्ष महेंद्र एम कटारिया ने कार्यक्रम की प्रस्तावना रखी। अतिथियों के हाथों गौमाता को आज मीठी मीठी लापसी घुघरी, गुड़, हरा चारा, चुनी भूसी कुटार इत्यादि का भोजन कराया गया। कार्यक्रम में किरण मुंदड़ा, उमेश पटेल, चंद्रभान डाबरे, गणेश डेकाटे तिवारी, अनिल बोरकर, आशीष धावड़े, मनोज अग्रवाल ने सहयोग प्रदान किया। महामंत्री भारत भूषण मदान ने सभी अतिथियों का स्वागत किया। प्रिया बालू घोटमारे का जन्मदिन केक खिलाकर एवं वानप्रस्थाश्रम गोरक्षण के सदस्यों को वस्त्र एवं मिठाई बांटकर मनाया गया। आभार चंद्रभान डाबरे ने माना। कार्यक्रम के अंत में सभी गौ भक्तों को बूंदी सेब का प्रसाद वितरित किया गया।
Nagpur chamber of commerce limited की ओर से हर वर्ष उद्योग, व्यापार एवं सेवा क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वाले व्यक्तियों को एनसीसीएल अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। इस वर्ष भी एनसीसीएल अवार्ड 2021 के लिए शहर की दो प्रतिष्ठित हस्तियों का चयन किया गया है। इस वर्ष Zulfikar Kamal, director finance, Gem laboratories limited को उद्योग अनुभाग में पुरस्कार के लिए चुना गया है और रामप्रसाद अग्रवाल, प्रबंध निदेशक, Pench tiger retreat private limited, Vanraj resort, Pench, Madhya Pradesh का चयन व्यापार एवं सेवा क्षेत्र में किया गया है। पुरस्कार समारोह रविवार को महाराजबाग क्लब में शाम सात बजे होगा। शहर पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार इस अवसर पर उपस्थित रहकर सत्कार मूर्तियों को पुरस्कार प्रदान करेंगे। उसी दिन पुरस्कार समारोह के बाद सदस्यों के लिए दीपावली मिलन कार्यक्रम आयोजित किया गया है। एनसीसीएल के अध्यक्ष सीए कैलाश जोगानी और Nagpur chamber of commerce limited के सचिव तरुण निर्माण और संयोजक विजय जायसवाल ने शहर के सभी व्यापार और उद्योग संघों के पदाधिकारियों और Nagpur chamber of commerce limited के सदस्यों को समारोह में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया है। अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद ने कहा है कि महाराष्ट्र में कोरोना वायरस के समय कुछ डॉक्टरों ने मरीजों के परिवारों से मनमानी इलाज फीस वसूल की है। कुछ दवा विक्रेताओं ने भी अनेक दवाइयों व इंजेक्शन की बिक्री पर मनमानी रुपए कमाए, क्योंकि उन दवाओं पर 50-100 प्रतिशत तक कीमत अधिक प्रिंट थी। ऐसे में सरकार को चाहिए कि औषधि निर्माताओं पर दबाव बनाकर तथा उन्हें नियंत्रण में रखकर एमआर प्राइस कम करवाए। परिषद ने कहा है कि भारत की आबादी काफी अधिक है तथा समय-समय पर जनता अनेक रोगों से ग्रसित रहती है। उन्हें उपचार के लिए अनेक टेस्ट करवानी पड़ती रहती है, जो कि विभिन्न अस्पतालों में उसकी फीस अलग-अलग है। सरकार को चाहिए रोगों के टेस्ट की फीस निश्चित होनी चाहिए ताकि जनता ठग न जाए। कार्यकारिणी सभा में जुगल किशोर गुप्ता, एडवोकेट नितिन गुप्ता, एडवोकेट दिनेश गुप्ता, गणेश गुप्ता, शंकर गुप्ता, राजेश गुप्ता ने उपरोक्त प्रस्ताव सर्वसम्मति से पास किया। कार्यक्रम की अध्यक्षता संस्था के अध्यक्ष रामकृष्ण गुप्ता ने की। दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय Nagpur राष्ट्रीय सेवा योजना के अंतर्गत 25 अक्टूबर से 30 अक्टूबर तक मिशन युवा स्वास्थ्य कार्यक्रम के अंतर्गत महाविद्यालयीन छात्राओं के माध्यम से कोविड 19 विशेष टीकाकरण अभियान चलाया गया। इसके अंतर्गत सभी छात्राओं ने अपने परिवार व घरों के आसपास के लोगों से व्यक्तिगत संपर्क किया और उनके टीकाकरण की जानकारी ली गई। साथ ही उन्हें दूसरा डोज समय पर लेने की सलाह दी और कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने का संकल्प भी लिया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने की। प्राचार्य ने छात्राओं को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहने की सलाह दी। कार्यक्रम का संचालन डॉक्टर तनुजा राजपूत और डॉक्टर ऋतु तिवारी द्वारा किया गया। क्षेत्रीय आयुर्वेदीय अनुसंधान संस्थान की ओर से भगवान धन्वंतरी जयंती की पूर्व संध्या पर छठा राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। डॉक्टर आर गोविंद रेड्डी, प्रभारी सहायक निदेशक आयु द्वारा धन्वंतरी पूजन किया गया एवं इस अवसर पर धन्वंतरी पूजन के साथ आयुष मंत्रालय एवं परिषद मुख्यालय से प्राप्त दिशा निर्देश के अनुसार पोषण के लिए आयुर्वेद के महत्व के बारे में संस्थान प्रभारी ने व्याख्यान दिया और अपने शब्द सुमनों से संस्थान के सभी अधिकारीगण एवं कर्मचारियों को अनुग्रहित किया।
इस पावन पर्व पर संस्थान के सभी अधिकारी एवं कर्मचारियों ने बहुत उत्साह के साथ भाग लिया। संस्थान में छठा आयुर्वेद दिवस आयोजित किया गया। इस पावन पर्व पर मुख्य अतिथि के रूप में विधायक Krishna Khopde, doctor M N Suryavanshi, प्रभारी सहायक निदेशक आयु Raja Ramdev Anandilal Poddar, central Ayurveda research institute Mumbai एवं प्रमोद पेंट के उपस्थित थे। कृष्णा खोपड़े ने पोषण के लिए आयुर्वेद के विषय पर व्याख्यान देते हुए कहा कि हमारे जीवन में आयुर्वेद का और पारंपरिक भारतीय चिकित्सा प्रणाली के महत्व के बारे में बताया और साथ ही उन्होंने अपने व्याख्यान में कहा कि क्षेत्रीय आयुर्वेदीय अनुसंधान संस्थान को 100 बेडेड अस्पताल बनाने में भी प्रस्ताव रखा हुआ है और शीघ्रता शीघ्र इस कार्य को पूरा किया जाएगा। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने सम्राट नगर पीपरी मेघे स्थित प्रियदर्शी सम्राट अशोक बुद्ध विहार में चित्त सागर अभ्यासिका का उद्घाटन किया। इस अवसर पर बुद्ध मूर्ति की प्रतिष्ठापना भी की गई। कार्यक्रम के अध्यक्ष के रूप में संबोधित करते हुए कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने बौद्ध धर्म की दृष्टि और साधना का महत्व रेखांकित करते हुए अपने विचार प्रकट किए। उन्होंने कहा कि धम्म का चिंतन निरंतरता और सत्य के पास ले जाने वाला है। उन्होंने कहा कि चित्त सागर अभ्यासिका के माध्यम से विद्यार्थियों को प्रतियोगिता परीक्षाओं से संबंधित पुस्तकें एवं अन्य वैचारिक ग्रंथों का पठन पाठन करने का अवसर प्राप्त होगा और ऐसे लोकोपयोगी उपक्रम को मदद करने में विश्वविद्यालय हमेशा अग्रसर रहेगा। 30 अक्टूबर को आयोजित कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में लोक महाविद्यालय की प्राचार्य डॉक्टर पुष्पा तायड़े, हिंदी विश्वविद्यालय के वाणिज्य एवं प्रबंधन विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर रविंद्र बोरकर तथा सम्राट नगर के प्रोफेसर मुन्ना नाखले उपस्थित थे। प्रस्ताविक वक्तव्य में प्रोफेसर बोरकर ने चित्तसागर अभ्यासिका का लाभ लेने का आह्वान किया। उन्होंने अभ्यासिका की ओर से अनेक उपक्रमों का आयोजन करने की जानकारी भी दी। अतिथियों का स्वागत बुद्ध एवं उनका धम्म ग्रंथ प्रदान कर किया गया।
डिप्टी सिग्नल में छत्तीसगढ़ स्थापना दिवस मनाया गया। इस उपलक्ष्य में आयोजित कार्यक्रम डिप्टी सिग्नल बैंक चौक में भारतीय जनता पार्टी प्रभाग नंबर 24 की ओर से आयोजित किया गया। कार्यक्रम में प्रमुख अतिथि Nagpur महानगर पालिका के पूर्व उप महापौर बहरीन सोनबोईर, नगर सेवक प्रदीप पोहाने, सरिता कावरे, चेतना टांक, अनिल गेंद्रे, प्रभाग अध्यक्ष भारत सर्वा, शंकर गौर, नंदू अहीर, दिनेश ताजीना, अजीत कौशल, ईश्वर कावरे, प्रदीप वानखेड़े, गजानन देशले, कमलेश शाहू, गोविंदा काटेकर, राजकुमार सर्वा, रुक्मिणी साहू, राकेश वर्मा, गोविंद हिरवानी, लखन सर्वा, यदुरम गेंद्रे, परमेश्वर सेलोकर, टेकचंद सोनबोईर, अंजू दुबे की रही। श्री संत गुलाब बाबा के परम शिष्य पदम बाबा की पुण्यतिथि के अवसर पर भगवान का अभिषेक, शांति धारा, शांति विधान आदि का श्री दिगंबर जैन परिवार मंदिर में आयोजन किया गया। श्री भारत वर्गीय दिगंबर जैन महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सुमित लल्ला जैन ने स्मरण करते हुए कहा कि वो लल्ला परिवार के सबसे बड़े भाई थे। उनका नाम पदम हीरालाल जैन था और पूरे भारत में लोग उन्हें पदम बाबा के नाम से भी जानते थे। कार्यक्रम में उपस्थित श्री दिगंबर जैन परिवार मंदिर के ट्रस्टी संतोष देवड़िया, महेंद्र लल्ला, रानू लल्ला, सुरेंद्र लल्ला, धर्मेंद्र लल्ला, शशांक लल्ला, महिला मंडल पुष्पाबाई जैन, राजेश्वरी जैन, सुनीता जैन, रीता जैन, नीलू जैन, सुरभि जैन, नन्नू जैन, रानी जैन आदि उपस्थित थे। सोनी मराठी ने लगातार ऐतिहासिक सीरियल का निर्माण करते हुए दर्शकों को इतिहास से परिचित करवाया है। इसी के तहत अमोल कोल्हे और जगदम्बा क्रिएशंस द्वारा निर्मित स्वराज्य सौदामिनी तारा रानी सीरियल जल्द ही देखने को मिलेगा। इस सीरियल का प्रसारण सोनी मराठी पर 15 नवंबर से शाम साढ़े सात बजे सोमवार से शनिवार होने जा रहा है। सीरियल में महारानी तारा रानी का किरदार स्वरदा ठिगले निभा रही हैं। साथ ही रोहित देशमुख और अमित देशमुख धनाजी और संताजी की भूमिका निभाएंगे। सीरियल में स्वरदा घुड़सवारी और तलवारबाजी करती नजर आएंगी। अमोल कोल्हे और जगदम्बा क्रिएशंस द्वारा निर्मित सीरियल तारा रानी और उनके काम के लिए एक तरह की श्रद्धांजलि है। समय आने पर मराठा लड़कियां हाथों में तलवार और ढाल लेकर लड़ सकती हैं। औरंगजेब की कब्र किसने खोदी? वो स्वराज्य सौदामिनी तारा रानी। इस वाक्य से महारानी तारा रानी का व्यक्तित्व सामने आता है। छत्रपति शिवाजी महाराज और संभाजी महाराज के बाद तारा रानी ने मराठों की शक्ति और स्वशासन को बनाए रखने की जिम्मेदारी ली और यह फला फूला और स्वराज्य का विस्तार किया। महारानी तारा रानी और उनका काम इतिहास का एक उपेक्षित पुष्ट है। सोनी मराठी ने लगातार ऐतिहासिक सीरियल का निर्माण किया और दर्शकों को इतिहास से परिचित करवाया। पूर्व Nagpur स्थित श्री राधा कृष्ण हॉस्पिटल में धन्वंतरी जयंती उपलक्ष्य में भगवान की पूजा अर्चना की गई। Nagpur शहर के उपमहापौर मनीषा धावड़े ने भगवान की पूजा अर्चना की। समाजसेवी मनोज अग्रवाल विशेष रूप से उपस्थित थे। हॉस्पिटल ट्रस्ट अध्यक्ष गोविंद पोद्दार के मार्गदर्शन में यह कार्यक्रम हुआ। उपमहापौर धावड़े ने कहा कि लोग स्वस्थ रहेंगे तो जीवन रहेगा। आज के इस कोरोना काल में लोगों को स्वस्थ रहने के लिए अपनी सेहत पर और पोषण पर ध्यान देना होगा। ट्रस्टी कन्हैयालाल मानधना, डॉक्टर संतोष दखने, डॉक्टर सुनीता मिगलानी, श्रद्धा पाठक आदि उपस्थित थे। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी सनशाइन ट्रस्ट ने जरीपटका कॉलोनी में करीबन 250 गरीब परिवारों को दीपावली के उपलक्ष्य में टावल, मिठाई, नमकीन, मोमबत्ती, बिस्किट वगैरह बांटे। इस अवसर पर सिंधी सोशल फोरम के अध्यक्ष मोहनलाल मंजानी ने अपने विचार प्रकट करते हुए कहा कि Nagpur में सनशाइन ट्रस्ट गरीबों की सेवा के सराहनीय कार्य कर रही है। ट्रस्ट के Nagpur शाखा के ट्रस्टीगण परमानंद विधानी, डॉक्टर विंकी रुघवानी, अनिल मूलचंदानी, प्रेम खिलवानी व शंकर लाल मूलचंदानी ने कोरोना काल में पूर्ण सुरक्षा के बंदोबस्त का ध्यान रखकर कार्यक्रम को सफल बनाने का अथक प्रयास किया।
फोरम के महासचिव अशोक माखीजानी ने धन्यवाद प्रस्ताव दिया। ट्रस्टी विधानी ने कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए आभार प्रकट किया। कार्यक्रम के सफलतार्थ सर्वश्री रामचंद्र बचवानी, हरीश माई दासानी, शंकर मचंदिया, हर्ष कटारिया, मोहन कृपलानी, गोपाल खटवानी, वासुदेव हिरानी, राजेश स्वामनानी व मुरलीधर खटवानी ने अविस्मरणीय प्रयास किए। ऑरेंज सिटी फोटोग्राफर्स क्लब द्वारा व्यक्ति, व्यवसाय व कला और सेवा इस उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए प्रति वर्षानुसार दीपावली के निमित्त धनतेरस के दिन जीवन आश्रय सेवा संस्था रानी दुर्गावती चौक Nagpur में क्लब के सदस्य एवं पदाधिकारियों ने बच्चों एवं बुजुर्गों के साथ दीपावली मनाई। इस अवसर पर बच्चों एवं बुजुर्गों को मिठाइयाँ, नित्य जीवन में उपयोग में आने वाली जरूरत की वस्तुएं एवं अनाज, गीजर, इंडक्शन कुकर आदि सामग्री सेवा संस्था को अर्पण की। इस अवसर पर मंच पर प्रमुख रूप से क्लब के अध्यक्ष प्रदीप निकम, पूर्व अध्यक्ष चेतन जोशी, दिनेश मेहर, राजन गुप्ता, शैलेश डोमरे, विशाल एवं प्राची पोपट, जीवन आश्रय संस्था के विकास शेंडे, राकेश गजबिये उपस्थित थे। धनतेरस के शुभ अवसर पर चेतन जोशी ने दीपावली की शुभकामनाएं देते हुए कहा कि बच्चों से मिलकर बहुत आनंद मिला, आप भी अपना जीवन आनंद से बिताएं। क्लब के पूर्व अध्यक्ष राजन गुप्ता ने दीपावली के पांच दिन का महत्व बताकर क्लब द्वारा आयोजित होने वाले कार्यक्रमों के बारे में जानकारी दी। पूर्व अध्यक्ष दिनेश मेहर ने बच्चों को फोटोग्राफी के शिविर के बारे में जानकारी दी व क्लब द्वारा आयोजित फोटोग्राफी प्रदर्शनी बच्चों को दिखाई जाएगी, ऐसी जानकारी दी। जरीपटका नारा रोड स्थित जी कुमार आरोग्य धाम में राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस व धन्वंतरी जयंती विभिन्न धार्मिक कार्यक्रमों सहित मनाई गई। इसी अवसर पर श्री कलगीधर सत्संग मंडल के संयोजक एडवोकेट माधवदास ममतानी ने अपनी ओजस्वी वाणी में श्री गुरु गोविंद सिंह द्वारा रचित दसम ग्रंथ में से भगवान धन्वंतरी को परमात्मा द्वारा भेजा गया विष्णु जी का सत्रहवां अवतार बताया। आयुर्वेद तीन कियो प्रकाशा, जग के रोग करे सब नासा, अर्थात भगवान धन्वंतरी जी ने आयुर्वेद की उत्पत्ति कर उसमें भिन्न भिन्न रोगों को दूर करने हेतु औषधियां लिखी। अंततः आयुर्वेद परमात्मा द्वारा भेजी गई श्रेष्ठ चिकित्सा पद्धति है। इस अवसर पर विधायक गिरीश व्यास व कृष्णा खोपड़े, नगर सेवक वीरेंद्र कुकरेजा, जयप्रकाश गुप्ता, नगर सेविका प्रमीला मथरानी, एडवोकेट विनोद लालवानी, किशोर लालवानी, संजय चौधरी इत्यादि प्रमुख अतिथियों द्वारा दिवाली के अवसर पर स्वास्थ्य वाटिका का स्त्री रोग विशेषांक विमोचित किया गया। स्वास्थ्य वाटिका की संपादिका डॉक्टर अंजू ममतानी ने पत्रिका की जानकारी देते हुए बताया कि स्त्री रोग विशेषांक में रोगों से घिरी सुकोमल नारी, बांझपन, महिलाओं में कमर दर्द, मेनोपॉज के बाद हृदय रोग, पीसीओडी, स्त्रियों के लिए उपयोगी वनौषधियां, रजोनिवृत्ति, नारी सौंदर्य और पंचकर्म, मेनोपॉज व आयुर्वेद कशातर्व, युवा वर्ग की पीड़ा, मुहासे, पोस्ट कोविड समस्याएं व समाधान इत्यादि लेखों का विस्तृत विवरण दिया गया है। दिवाली रोशनी का त्योहार है। दुनिया भर की प्राचीन संस्कृतियों में दीपक को प्रकाश, सकारात्मकता और आशा का प्रतीक माना जाता है। भारतीय चुनाव में विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम और मतदाता सूची का महत्व उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि भारतीय संस्कृति में दीपावली का उत्सव। इस साल नवंबर महीने में दिवाली है और विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम भी है। इसी औचित्य के साथ मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय ने इस वर्ष लोकतांत्रिक दिवाली प्रतियोगिता का आयोजन किया है। इस प्रतियोगिता में बड़ी संख्या में Nagpur शहर के नागरिक भाग लें, यह आह्वान मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने किया। भारत का चुनाव आयोग मतदाता सूचियों को उन्नत करने और मतदाता पंजीकरण के लिए नई पात्रता तिथियों की घोषणा करने के लिए हर साल एक समीक्षा कार्यक्रम आयोजित करता है। इस वर्ष यह कार्यक्रम 1 नवंबर से 30 नवंबर 2021 तक आयोजित किया जा रहा है। महत्वपूर्ण बात यह है कि इस कार्यक्रम के तहत 18 वर्ष और उससे अधिक आयु के नागरिक 1 जनवरी 2022 को मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं। नागरिक प्रतियोगिता में भाग लेने हेतु अपनी जानकारी संबंधित लिंक पर 15 नवंबर तक दर्ज करवाएं। कोरोना महामारी के दौर में बिजली उत्पादन निर्बाध जारी रखना एक बड़ी चुनौती बन गई है। यह कहते हुए महानिर्मिती के निदेशक संचालन चंद्रकांत थोटवे ने कहा कि कोरोना काल में जिस समय बिजली की मांग बढ़ी थी, उस दौरान बिजली योद्धाओं ने शानदार परफॉर्मेंस देते हुए बिजली की आपूर्ति सुचारू बनाए रखी। वो यहाँ कोराडी में महानिर्मिती की कोराडी थर्मल पावर स्टेशन की सैंतालीसवीं वर्षगांठ के समापन समारोह में बोल रहे थे। उन्होंने बेहद नए अंदाज में पावर स्टेशन के अधिकारियों और कर्मचारियों से बातचीत की और उनकी समस्याओं को जाना। उन्होंने कहा कि मुख्य अभियंता प्रकाश खंडारे के नेतृत्व में कोराडी थर्मल पावर स्टेशन ने अच्छी प्रगति की है। कार्यक्रम की अध्यक्षता कोराडी पावर स्टेशन के मुख्य अभियंता प्रकाश खंडारे ने की। मुख्य अतिथि महानिर्मिती के निदेशक संचालन चंद्रकांत थोटवे थे। विशेष अतिथि के बतौर कार्यकारी संचालक प्रकल्प संजय मारुड़कर, मुख्य अभियंता राजकुमार तास्कर, पंकज सपाटे, राजू घुगे, अनिल आष्टीकर, वर्षगांठ दिवस समिति सचिव हर्षद खंडारे, सह सचिव नीलेश चरखे, उप मुख्य औद्योगिक संबंध अधिकारी पुरुषोत्तम वारजुरकर, जनसंपर्क अधिकारी यशवंत मोहिते प्रमुख रूप से उपस्थित थे। वर्षगांठ के उपलक्ष्य में विविध प्रकार के खेल, बैडमिंटन, टेबल टेनिस, ब्रिज, शतरंज, कैरम, क्रिकेट, जुम्बा फिटनेस, कवायद आदि आयोजन किए गए।
हर नागरिक को समय पर स्वास्थ्य सुविधाएं मिलना बेहद जरूरी है। Nagpur महानगर पालिका Nagpur शहर में गरीब लोगों के लाभ के लिए वंदे मातरम जन स्वास्थ्य केंद्र शुरू किया गया है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने दयाशंकर तिवारी के काम की सराहना करते हुए कहा कि मनपा के स्वास्थ्य केंद्र समय पर गरीबों और जरूरतमंदों को न्यूनतम दरों पर स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान कर रही हैं और Nagpur महानगर पालिका द्वारा शहर के लोगों के लिए किया जाने वाला यह एक अत्यंत महत्वपूर्ण पहल है। भारतीय स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव वर्ष के अवसर पर Nagpur शहर के गरीब नागरिकों को लाभ देने के लिए वंदे मातरम जन स्वास्थ्य केंद्र शुरू किया जा रहा है। शहर के विभिन्न हिस्सों में केंद्रित स्थापित किए जा रहे हैं। भिवसनखोरी भीमसेना नगर वृद्ध विहार स्थित केंद्र का उद्घाटन मंगलवार को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किया। इस अवसर पर वो भाषण दे रहे थे। मंच पर महापौर दयाशंकर तिवारी, स्थायी समिति के अध्यक्ष प्रकाश भोयर, सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे, स्वास्थ्य समिति के उपाध्यक्ष विक्रम ग्वालबंशी, धरमपेठ के अध्यक्ष सुनील हिरणवार, पूर्व महापौर माया इवनाते, पार्षद रुतिका मसराम, अपर सहायक स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी आदि मान्यवर उपस्थित थे।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।